हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार सदा रहें हमारे साथ। भारत की पुरातन गाथाएं और महान संतों की वाणी। सब्सक्राइब करें Tilak Kathayein.
पता चला है कि जेजुरी तक पहुंचने का रास्ता बड़ा खतरनाक है।
अरे जब देवा का आशीर्वाद साथ है भाभी, तो बड़े से बड़ा खतरा भी बेमानी है।
सुशीला भाभी, sai baba खुद महालसापति के साथ होंगे।
हाँ।
साथियों, अब हमें चलना चाहिए।
जी महालसापति जी।
जेजुरी जा रहे हो आप?
सोच रहे थे कि आपसे कैसे कहें कि जेजुरी जाने का ख्याल छोड़ दो।
जेजुरी में खंडोबा का मेला है और खंडोबा हमारे कुल देवता हैं। हम हर बरस मेले में खंडोबा के दर्शनों के लिए जाते हैं। इस बार नहीं गए तो हम पर खंडोबा का कोप होगा।
खंडोबा का कोप ही तो हुआ है।
क्या मतलब जेजुरी में प्लेग की बीमारी फैल गई है?
प्लेग की बीमारी? साईनाथ, साईनाथ आए थे यहाँ साईनाथ आए थे।
क्या साईनाथ?
जब साईनाथ हमारे साथ हैं तो फिर हमें डर कैसा? हम जेजुरी जाएंगे साथियों, हम जेजुरी जाएंगे।
हम जेजुरी जाएंगे।
हम जेजुरी जाएंगे।
हम में से हर कोई आजाद होना चाहता है, मुक्ति चाहता है, लेकिन अपने कर्मों के बंधन में जकड़ा इंसान कभी आजाद नहीं होता। एक बंधन से उसे आजादी मिलती है तो दूसरे बंधन उसे जकड़ने के लिए तैयार होते हैं। इंसान के जब प्राण पखेरु उड़ जाते हैं तो कहते हैं वो आजाद हो गया। नहीं, उसकी आत्मा उस शरीर रूपी चोले को त्याग कर अपने कर्मों के भोग अपने साथ लेकर दूसरे शरीर का चोला पहन लेती है। क्यों? भोग भोगने के लिए। जब नए जन्म में भी उसे अपने पुराने किए कर्मों के भोग भोगने हैं तो फिर वो आजाद कैसे हुआ? पिता, पुत्र, पति, इस रूप में आदमी अपने कर्तव्य निभाता रहता है।
और बेटी, माँ और पत्नी के रूप में औरत अपना कर्तव्य निभाती रहती है। अच्छे कर्म करेंगे तो हमें पुण्य मिलेगा, बुरे कर्म हमारे पाप की राशि को बढ़ाते हैं। पुण्य हो या पाप, हमें दोनों के फल भुगतने पड़ते हैं। यही वो बंधन है जिनसे हम मुक्त नहीं हो सकते। सुशीला बहन, महालसापति के बारे में सोच रही हो ना? वो ठीक है, खुश है।
लेकिन बाबा, पता चला है कि जेजुरी तक पहुंचने का रास्ता बड़ा खतरनाक है।
अरे, जब देवा का आशीर्वाद साथ है भाभी, तो बड़े से बड़ा खतरा भी बेमानी है। <laughs>
सुशीला भाभी, साई बाबा खुद महालसापति के साथ होंगे।
हाँ।
सबका मालिक एक।
साथियों, अब हमें चलना चाहिए।
जी महालसापति जी।
जेजुरी जा रहे हो आप?
क्या हुआ? आप सवाल पूछकर चुप क्यों हो गए?
सोच रहे थे कि आपसे कैसे कहें कि जेजुरी जाने का ख्याल छोड़ दो।
जेजुरी में खंडोबा का मेला है और खंडोबा हमारे कुल देवता हैं। हम हर बरस मेले में खंडोबा के दर्शनों के लिए जाते हैं। इस बार नहीं गए तो हम पर खंडोबा का कोप होगा।
खंडोबा का कोप ही तो हुआ है।
क्या मतलब? जेजुरी में प्लेग की बीमारी फैल गई है।
प्लेग की बीमारी?
अगर आप वहां जाओगे तो जिंदा नहीं लौटोगे।
हमें वापस शिरडी लौटना पड़ेगा महालसापति जी।
हम यहीं से खंडोबा को प्रणाम करके उनसे क्षमा मांग लेते हैं।
यहीं से?
हाँ, यहीं से,
वापस शिरडी जाएंगे।
साईनाथ,
साई राम साई श्याम दुख भंजन तेरो नाम।
साई राम साई श्याम दुख भंजन तेरो नाम।
साईनाथ, आप यहां आए थे?
अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म सच्चिदानंद सद्गुरु श्री साईनाथ महाराज की जय।
बाबा, आप कहीं से होकर आए हैं?
नानावली, मैं महालसापति को धीरज देने गया था। तुम जेजुरी जाओ और अपने कुल देवता के दर्शन करके शिरडी लौट आओ। मैं तुम्हारे साथ रहूंगा महालसापति।
क्या हुआ महालसापति जी?
साईनाथ आए थे, यहां साईनाथ आए थे।
क्या साईनाथ?
जब साईनाथ हमारे साथ हैं तो फिर हमें डर कैसा? हम जेजुरी जाएंगे साथियों, हम जेजुरी जाएंगे।
हम जेजुरी जाएंगे।
बोलो साईं बाबा की जय, साईं बाबा की जय, साईं बाबा की जय, खंडोबा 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 की।
आप तो कह रहे थे कि हमें धर्मशाला दिखाई देगी,
लेकिन यहाँ तो जंगल ही जंगल है।
हाँ, शायद हम रास्ता भटक गए हैं।
सावधान महालसापति।
लगता है भील या डाकू हमारे पीछे हैं।
कहीं मार तो नहीं देंगे हमें?
साईनाथ हमारे साथ हैं महिपत राव, कोई हमारा बाल भी बांका नहीं कर सकता। और हम खंडोबा के मेले में जा रहे हैं। खंडोबा हम पर आंच भी नहीं आने देंगे। तुम सब लोग खंडोबा की जय जयकार करो, जेजुरी के खंडोबा की जय जयकार करो। बोलो जेजुरी के खंडोबा की, जेजुरी के खंडोबा की, खंडोबा की, खंडोबा की, खंडोबा की।
जितनी जय बोलनी है उतनी बोल लो।
उसके बाद जय जयकार करने के लिए तुम में से कोई भी जिंदा नहीं रहेगा।
देखो, हम जेजुरी जा रहे हैं खंडोबा के मेले में।
तो क्या खंडोबा के मेले में जाने वाले रास्ते में नहीं मर सकते?
हमारे पास जो कुछ है ले लो, लेकिन हमें जिंदा छोड़ दो।
उस पालकी में क्या है दिखाओ।
पालकी में खंडोबा है। तुम खंडोबा का अपमान नहीं करोगे।
हम जानते हैं सभी यात्री अपनी कीमती चीज पालकी के अंदर छुपा के रखते हैं।
खबरदार, खबरदार, तुम पालकी को हाथ नहीं लगाओगे।
अबे हट,
साईनाथ, साईनाथ, साईनाथ।
जाओ ढूंढो पालकी में।
साईनाथ, खंडोबा को अर्पण करने के लिए गांव के बहुत से लोगों ने 8 आना, 1 रुपया, 1.25 रुपया करके पूरे 51 रुपए दिए हैं। इन डाकुओं ने वो सब लूट लिए तो मैं खंडोबा को क्या अर्पण करूंगा? गांव वालों को क्या जवाब दूंगा? मुझे इस पाप से बचाइए साईनाथ, कृपा कीजिए।
मेरी आंखों में क्या हो गया ये?
अरे क्या है अंदर? क्या हो गया?
ये क्या हो गया? ये क्या हो गया हमारी आंखों में? मुझे कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा है?
मुझे भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा। मेरी आंखों क्या हो गया?
ये क्या हो गया? लगता है मैं अंधा हो गया हूं।
चुप रहो, गुलाल से कोई अंधा होता है?
अरे अरे वो तो भाग गए हैं।
जरूर जरूर उनके पास ढेर सारा माल होगा।
चलो पीछा करते हैं उनका, चलो।
हाँ चलो।
जल्दी चलो।
हो सकता है तीनों भील हमारा पीछा कर रहे हो। जंगल का रास्ता तो हम जानते नहीं, कैसे बच पाएंगे उन भीलों से?
ये तो जप माला है,
तब तो ये सभी यात्री इसी रास्ते से गए होंगे। जल्दी चलो, ज्यादा दूर नहीं गए होंगे।
चलो।
अब क्या करें? यहां से तो दो दो रास्ते हैं, कौन से रास्ते से आगे जाएं?
मैं मशाल जलाता हूं।
नहीं, रोशनी होगी तो उन भीलों को पता चल जाएगा कि हम कहां हैं। साईनाथ, अब आप ही हमारा मार्गदर्शन करें, हम कौन से रास्ते से आगे बढ़े?
अरे सोच क्या रहे हो महालसापति, बाईं तरफ जाओ, बाईं तरफ।
सुना तुम लोगों ने? कुत्ता भौंक रहा है, मतलब पास में ही बस्ती है। हम इस बाएं रास्ते से ही आगे जाएंगे। चलो।
नहीं रुकिए, मेरी चप्पल टूट गई है।
वो सब फेंको जल्दी और चलो।
अरे यहां तो दो रास्ते हैं, कौन से रास्ते से गए होंगे?
वो देखो, चप्पल पड़ी है, टूट गई है इसलिए फेंक दी है। वो लोग वही रास्ते पे मिलेंगे, चलो। मुझे लगता है ये लोग काफी दूर नहीं गए होंगे, आस पास ही। शेर, शेर, शेर।
मुझे हर वक्त अपने भक्तों की चिंता बनी रहती है। जो भी सच्चे दिल से मेरी भक्ति करता है, मैं उसके साथ हर पल रहता हूं। जैसी भक्त की निष्ठा और समर्पण होता है, उसी प्रकार मैं उसकी सहायता करता हूं।
महालसापति जी, कुत्ता भौंक तो रहा है लेकिन दिखाई नहीं दे रहा।
अक्सर एक कुत्ता भौंकता है तो दूसरे कुत्ते भी भौंकते हैं, लेकिन हमें एक ही कुत्ते की आवाज सुनाई दे रही है।
महाराज, आप इस बस्ती में कैसे पहुंचे?
जंगल का रास्ता खराब है, जानवरों के साथ साथ डाकू लुटेरों का भी भय रहता है।
डाकुओं से बचने के लिए ही हम इस रास्ते से आए हैं। एक कुत्ते ने हमारा मार्गदर्शन किया।
कुत्ते ने मार्गदर्शन किया था?
अरे भूल गई, सुबह सुबह नदी किनारे एक फकीर को जाते हुए देखा था, उसके साथ एक कुत्ता भी तो था।
फकीर के साथ कुत्ता? उन्होंने सफेद लंबा कुर्ता और लुंगी पहनी थी, सर पे सफेद कपड़ा बांधा था उन्होंने।
हाँ हाँ, वैसे ही थे।
साईनाथ, मैं भूल ही गया था कि आप हमारे साथ हैं। ऐसे ही डर रहा था मैं। जहां आप हैं वहां डर कैसा। जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। जय साईनाथ, जय साईनाथ।
खंडोबा राया, जय खंडोबा राया,
श्रद्धा, विश्वास और भक्ति से किया गया एक नमस्कार भी मेरे लिए काफी है। मेरा भक्त चाहे कहीं भी हो, मैं किसी न किसी रूप में उसकी सहायता करने के लिए उसके पास पहुंच जाता हूं। जो पूरी तरह से मेरा शरणागत है, उसका मैं उद्धार करता हूं। सबका मालिक एक।